देखने में एक सूखे बास का नीरस सा टुकड़ा लेकिन उसमें ऐसा क्या था कि वो भगवान कृष्ण के हाथ में आ जाती थी उनके अधुरों पर सज्चती थी और जब उसमें उनकी फूख परती थी मानों उस सूखे बास की लकड़ी में उस छोटी सी खोकली सी पौरी बासुरी में प्राण फुख जाया करते थे जो ये बासुरी है ये प्रतीक है एक शिश्य के समर्पन का बासुरी एक कथा बाचती है गुरू शिश्य के संबंध की कथा और यहां एक बहुत बड़ा संदेश हमारे सामने ये छोटी सी बांसुरी रख देती है कृष्ण यहां जगत गुरू है और बांसुरी एक्षिश्या एक्षिश्या जिस समय उन्ट समर्वन को प्राप्त करता है अपने भीतर इस जजबे को पैदा करता है कि हां मुझे खाक होना है जब उसके भीतर ये बात जागरित होती है कि मिटाकर मुझे अपने आप में ज़स्प कर ले बका के लिए मैं फना चाहता हूँ वो चाहता है कि जो जिन्दगी आज तक दुनिया की कड़वाहर को पीते हुए मैंने जी है उसमें कुछ भी नहीं था लेकिन अब जो जिन्दगी जीना चाहता हूँ वो तेरे रस से परिपूंट जीना चाहता हूँ और इसके लिए मुझे पहले वाली जिन्दगी में मरना पड़ेगा और यहां फिर से जीवन को पाना पड़ेगा यही द्विज होने की परंपरा है गुरू के चरणों में जब एक शिश्य समर्पित होता है गुरू उसे द्विज बना देते हैं द्विज अर्थात उसके भीतर ब्रह्मग्यान को आरूपित कर उसकी आत्मा का जन्व होता है उसे जागरित कर देते हैं जो सुप्त थी मन के सामराज्य में कहीं दबी हुई और अब समस्त शरीर के संचालन का जो बागडोर है वो आजाती है आत्मा के हाथ में और यहां एक शिश्य द्विज बनता है और जिस शर्ण वो द्विज स्रूप को प्राप्त होता है उसी शर्ण आरंभ होता है शिश्यत्व में पनपने का शिश्यत्व के भावों को परिपक्व करने का और जितना वो समर्पन जितना वो खोकला होता जाता है जितना ऊसके बीतर अपनी कोई इच्छा नहीं रहती उसकी Polizei अपनी कोई पसंद महीं अपनी कोई कोई बात शेश नहीं रहती जो है वह तुहे जो करेगा वो तुह जिस शन्ड वह अर्जुन की के जीन आपने जीवन का सारती उसे मान लेता है उसी क्शन वह तो सही मानने में समर्पित हो एक को प्राप्त करता है और शिष्यत्व Brew कि ऐसा है जो पूरी तरह से के खेलता हो जब ज़ड शिशय चेतंग्रु को समर्पित होता है तो खुद भी चेतन सुरूफ को प्राप्त कर लेता है सही बात है जब तक ईश्वर को देखा नहीं हर शक्स जड़ है वो जीवित नहीं शव समान है एक गुरू की चरणों में अर्पित होने पर एक श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ट गुरू की शरणागत होने पर जिस शन ब् भी तर भी वही रस वही स्पंदन बहता है जो उसके प्रभू के पास है और यहां वो यंत्र बन जाता है अपने प्रभू के हाथ का जिस तरहां यंत्र है वो बासुरी प्रभू कृष्ण के हाथ के फिर वो जाहे जैसे बजाए चाहे जैसे रखे चाहे उसे बजाए चाहे ना बजाए लेकिन वो उसका सामीप यपाती है उसके हाथ में खिलता हुआ एक यंत्र बन जाती है और यदि मासुरी कासा ये समर्पंड एक शेश्य के जीवन में आ जाए वो गुरू के हाथ का यंत्र बन जाए एक बार उसे मौका दे अपने आपको मौका दे कि उसके हाथ तो दे उसीक्षण उसके जीवन को एक ऐसा रूप देकर तराश देता है वो गुरू कि उसको फिर सारी दुनिया देखती है एक मिसाल बन जाती है जिस तरह की मिसाल वो बांसुरी है कहने को सूखी सी है लेकिन फिर ऐसा क्या है कि सूखी बांसुरी को आज इतने रस्पून तरीके से याद किया जाता है फिर ऐसा क्या था कि उसके बजने पर सभी जो जड़ है वो चेतन हो जाता था जो कहीं कहीं दूर चला जा रहा है वो स्थब्ध हो जाता था और खिचा चला आता था और जो कहीं रुका हुआ है वो चल पड़ता था जो अगला भजन और उमीद है जब आप उसके शब्दों पर ध्यान देंगे अवश्य ही बांसुरी की एक और कथा आपके सामने उजागर हो जाएगी आईए ज्यादा देर दूरी ना बनाते हुए अब देखते हैं अगला कारिक्रम जिसमें प्रभुश्री कृष्ण के हाथ में खेलने वाली यंत्र बांसुरी की कथा बाची जा रही है आईए देखें बांसुरी की वो कथा बोले सर्श्री आशितोष महराजी की वेणू वादग भगवान श्री कृष्ण की जेए